चक्रवात फेंगल अभी थमा नहीं है, हर जगह तबाही मचाने में लगा हुआ है। दक्षिण भारत के Tamil Nadu, Kerala, Puducherry, Andhra Pradesh और कर्नाटक के कई जिलों में भारी बारिश अभी भी जारी है। मौसम विभाग ने Tamil Nadu और Kerala में भारी से बहुत ज्यादा बारिश की उम्मीद जताई है। यहाँ पर रेड, ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। भारी बारिश के कारण यहाँ कई जगहों पर पानी भर गया है। इतना ही नहीं, तूफान के कारण Tamil Nadu के Tiruvannamalai में लैंडस्लाइडिंग हो गई है। ये बहुत बड़ी खबर सामने आई है। Tamil Nadu सरकार के अनुसार चक्रवात फेंगल ने राज्य के चौदह जिलों में तबाही मचा दी है और इसने एक दशमलव पांच करोड़ से ज्यादा लोग और लगभग सत्तर लाख से ज्यादा परिवार को प्रभावित किया है। सोमवार को मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर आपदा के नतीजों से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया कोष से दो हजार करोड़ रुपए की तत्काल राहत मांग की है। स्टालिन ने कहा कि चक्रवात ने Tamil Nadu के चौदह जिलों में भयानक तबाही मचा दी है। लोग त्रस्त हो गए हैं, परेशानी से यहां वहां भाग रहे हैं। वहीं दूसरी ओर उत्तर भारत में सर्दियों की बात करें तो अब धीरे धीरे सर्दियां महसूस होना शुरू हो गई हैं। पहाड़ों पर बर्फबारी होने से मैदानी इलाकों के मौसम में भी बदलाव देखा जा रहा है। दिल्ली में कड़ाके की ठंड ने अभी तक दस्तक नहीं दी है, लेकिन प्रदूषण की बात करें तो वो बिल्कुल बरकरार है और हद से ज्यादा कभी अल्टरनेट डेज में दिखाई देता है। अगले चार दिन की बात करें तो अगले चार दिन से पांच दिनों में प्रदूषण का स्तर बेहद खराब रहने की संभावना जताई गई है। पूर्वानुमान के अनुसार तीन से पांच दिसंबर तक ए क्यू आई खराब स्थिति में ही रहेगा, तो ध्यान रखिए कि आप बिना मास्क के बाहर ना निकले, मास्क पहनकर ही बाहर निकले, सावधानी बरतें, खाने पीने पर ध्यान दें। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले अगले चार दिनों में हवा का रुख बदलेगा और हवा की गति दस से बीस किलोमीटर प्रति घंटे तक रह सकती है। तेज हवा से प्रदूषण छटने की आशंका है। दिसंबर भले ही शुरू हो चुका है, लेकिन कपकपाने वाली सर्दी के लिए दिल्ली वालों को अभी थोड़ा सा इंतजार और करना पड़ेगा। अक्टूबर और नवंबर के शुष्क मौसम के बाद दिसंबर का पहला हफ्ता भी इसी तरह का रहेगा, जहां पर ज्यादा ठंडी का एहसास नहीं होगा, हल्की हल्की सी ठंडी महसूस होगी। हालांकि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसंबर के दूसरे हफ्ते में यानी आठ से नौ तारीख के आसपास पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी होने की संभावना है। इसके बाद ठंड बढ़ेगी। इस बर्फबारी का असर Delhi N C R, Haryana, Punjab, उत्तरी राजस्थान और पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी महसूस होगा, जिससे तापमान गिर जाएगा और ठंड का असर बढ़ेगा। तो ऐसे में ध्यान रखें, तारीख याद रखें, अपने आप अपने आप को सावधान रखें ठंड से, मास्क पहने बिना बाहर ना निकले, क्योंकि Delhi N C R का पोल्यूशन आपकी सेहत के लिए बहुत हानिकारक होगा। बाकी खबरों के लिए और अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए LokmatHindi.